आपको बताऊंगी कि अगर आप गुरुवार के दिन एक पेले नेवू का उपाय कर लिया तो आपकी किस्मत चमक जाएगी दोस्तों आप सोचते होंगे कि ये नीबू का उपाय गुरु वार को क्यों अगर दोस्तों गुरु वार को गुरु ग्रह को प्रेबल करना हो तो आपको पीले बस्तों से कुछ उपाय करने होंगे यदि दोस्तों आप पीले वस्तुर से कुछ उपाय करते हैं आपको बहुत सारा लाफ हो सकता है अगर दोस्तों आपका ग्रह कमजोर हुआ हो तो आपको बहुत सारी परिसानियों का सामना करना पड़ता है ऐसे घर में प्रेंसे की तंगी आना, बहुत दिने से किसी को नौकरी ना मिलना, साधी में रुकावट आना या घर में रात की समय बहुत कलेस होना ये सारी परेसानिया दोस्तों गुरु ग्रह दोस्त के कारण आ सकती है यदि दोस्तों आपको अपने गुरु ग्रह को प्रबल करना हो तो गुरु आर के दिन आपको पीले वस्तिव से कुछ उपाय करने चाहिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगे कि आप गुरु आर के दिन पीले वस्तिव ही धारण करें इससे दोस्तों आपके किसी भी काम में गुरु आरके दिन दिक्वावट नहीं आएगी तो दोस्तों आए जानते हैं उस उपाय के बारे में दोस्तों आपको एक पीला नेवू लेना है दोस्तों उस नेवू में कोई दाग धबा ना हो दोस्तो पेला नेवु लेकर अपने पूजा घर के सामने बैठ जाना है और दोस्तो पूजा घर में नेवु को मालचमी के आगे रख देना है आपको अपनी दोनों आखे बंद करके और दोनों हाथ जोड करके ओम, स्री, स्रे, नमाह, इस महालचमी के महा मंत्र को आपको 21 बार जाब करना है दोस्तो इस मंत्र का जाब करने से महालचमी बहुत प्रशन होती है और आप पर उनकी विशेश किर्पा बनी रहती है दोस्तो मंत्र का जाब करने के बाद उस नेबु को अपने दहने हाथ में लेकर आपकी जितनी भी परेशानिया है उस नेबु से बोल देनी है उसके बाद दोस्तो उस नेबु को अपने दहने हाथ में लेकर अपने सर पर से साथ बार उल्टा उबारना है उल्टा उबारने के बाद आपको उस नेबू को वही पूजा घर में रख देना है और आपको सो जाना है और सुबे जब आपकी नीद खुलेगी आपके असनान के बाद पूजा पाठ के बाद आपको किसी भी समय उस नेबू को उठा लेना है और आपको दोस्तो उस नीबू के चार टुकड़े करने होंगे उसके बाद दोस्तो आपको अपने घर के बाहर आना है उन चारो टुकड़ो को लेकर चारो दिसा की और फैक देना है अगर दोस्तो आप फ्लैट में रहते हैं तो आप अपने बिल्डिंग के चारों दिसर में चारों टुकडों को फैग देना है दोस्तो इस पुपाय के बाद आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी दोस्तो इस नेबू के वज़ा से आपके गर में कोई भी काली नजर क्या नकारात्मक सक्तियां परवेश नहीं कर पाएंगी दोस्तो हमारे दोरा दी गई चानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो अपने पज़बार चनो और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें धन्यवाद और नमस्षिवाएं